नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
वर्ष 2021 की विदाई और 2022 के स्वागत की बेला में नया संकल्प लेने का वक्त है। इस नए साल के आगमन पर सबसे पहले आइए तंबाकू गुटखे के व्यसन को त्यागने का संकल्प लेते हैं। हमने देखा है कि इसने किस कदर कहर ढाया है। कोरोना संक्रमण काल में भी यह एक बड़ी समस्या थी। अभी ओमिक्रॉन वायरस देश में दूसरी बलि ले चुका है। देश की विभिन्न अदालतों ने समय-समय पर तंबाकू गुटखा की बिक्री पर प्रतिबंध लगाया है। इसके बावजूद दुकानों में पान मसाला व तंबाकू की बिक्री खुलेआम की जा रही है। इसका उल्लेख इसलिए जरूरी है कि हाल ही में मौदा परिसर में पुलिस और अन्न औषधि विभाग ने गोदाम में संयुक्त रूप से छापा मारा और एक करोड़ से भी ज्यादा कीमत की प्रतिबंधित तंबाकू और गुटखे की जब्ती की गई। चौंकाने वाली जानकारी यह रही है कि इसमें पकड़े गए आरोपियों में शास्त्री नगर निवासी सुनील जुनेजा भी शामिल है, जो जाना माना बुकी है। उसकी गिरफ्तारी से एक बात और साफ हो गई है कि इस धंधे में एक आपराधिक गठजोड़ है, जो शहर ही नहीं आसपास के इलाकों में जहर बेच रही है। अतः ऐसी घटनाओं के मद्देनजर पुलिस प्रशासन ने नए साल के अवसर पर नागरिकों को इन चीजों से दूर रहने और एक जिम्मेदार नागरिक बनने का आह्वान किया है। इस वर्ष सरकार द्वारा देश की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने पर आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, जिसके तहत Central Board of Indirect Tax and Custom विभाग द्वारा संपूर्ण देश में 75 करदाता सुविधा केंद्र शुरू करने का निर्णय लिया गया है। इसी पहल के अंतर्गत Nagpur में जीएसटी विभाग द्वारा करदाता सुविधा केंद्र का उद्घाटन चीफ कमिश्नर Nagpur जोन के नेतृत्व में जीएसटी भवन में किया गया। इस अवसर पर Balveer Singh, principal commissioner, Mukul Patil, joint commissioner एवं नाग विदर्भ चैम्बर के अध्यक्ष, Vidarbha industries association, Butibori manufacturing association, institute of chartered accountant India एवं अन्य व्यापार संगठन के पदाधिकारी उपस्थित थे। चीफ कमिश्नर अशोक ने कहा कि विभाग का हर समय प्रयास रहता है कि कर प्रणाली द्वारा करदाता को करों के अनुपालन में सरलता हो। उन्होंने आश्वासन दिया कि इन सुविधा केंद्रों पर करदाताओं को करों के अनुपालन में आने वाली समस्याओं का समाधान करने का पूर्ण प्रयास किया जाएगा। यह करदाता सुविधा केंद्र की ऑनलाइन पोर्टल सीबीआई मित्र के अतिरिक्त उपलब्ध होंगी। ऑनलाइन पोर्टल पर दो अधिकारी हमेशा करदाताओं मदद के लिए उपलब्ध रहेंगे। श्री बांके बिहारी मंदिर प्रांगण में संगीतमय श्रीमद् भगवत कथा ज्ञान यज्ञ सप्ताह आचार्य पंडित अम्बरीश शर्मा के मुखारविंद से आयोजक प्रवीण सिंह व सुष्मित सिंह राजपूत द्वारा किया गया है। ज्ञान यज्ञ सप्ताह में महारास रुक्मिणी विवाह, सुदामा चरित्र, द्वारका लीला का वर्णन झांकी द्वारा प्रस्तुत कर उत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया गया। रुक्मिणी विवाह की बारात निकाली गई, जिसमें श्रद्धालु बड़ी संख्या में शामिल हुए। बारात आगमन पर सभी श्रद्धालु एक साथ नाचने लगे, जिससे पूरा परिसर वृंदावनमय हो गया।
बारात का स्वागत बड़ी धूमधाम से किया गया। उत्तर भारतीय सभा के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष उमाकांत अग्निहोत्री, विदर्भ अध्यक्ष डीबी सिंह एवं जिला अध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला ने पुष्प वर्षा कर बारात का स्वागत किया। इस उपस्थित मान्यवरों में पूर्व मंत्री रमेश बंग, मनोज सिंह, अनिल सिंह, विवेक सिंह, कपिल यादव आदि का समावेश रहा। सात दिन में जारी श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ सप्ताह का समापन छप्पन भोग के साथ हुआ। M M Sharma, TP Tiwari, H N Titre, Vivek Pandey, Jayprakash Pandey, Ramsakha Shukla, Thakur Vijay Singh, Kailash Sharma, Sushil Sharma, P S Tiwari, Anjali Mishra, Sandhya Singh, doctor Hargovind Murarka, Virendra Chauhan आदि ने बारात में हिस्सा लिया। I Lokendra Singh, DIG CRPF range Nagpur ने 27 से 30 दिसंबर तक अति संवेदनशील क्षेत्र धानोरा, गढ़चिरौली में तैनात 113 बटालियन सीआरपीएफ मुख्यालय एवं सीआरपीएफ कंपनियों का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने कैंप का भ्रमण कर जवानों के रहन सहन, खान पान के साथ साथ कैंप की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। फायरिंग रेंज पर जाकर जवानों की निशानेबाजी का विश्लेषण किया तथा कंपनियों में जाकर जवानों की फिटनेस की समीक्षा की। सैनिक सम्मेलन के माध्यम से बटालियन के अधिकारियों एवं जवानों से वार्तालाप किया और सीआरपीएफ की कल्याणकारी योजनाओं के बारे में बताया। उन्हें स्थानीय अधिकारियों ने जवानों को ही रही समस्याओं से अवगत कराया। अपने क्षेत्र में सराहनीय कार्य करने वाले सिपाही ठाकुरदार किस्कू, उपनिरीक्षक चंद्रभान पटेल एवं मेडिकल अधिकारी डॉक्टर आदित्य पुरोहित को सीआरपीएफ के महानिदेशक से प्राप्त डीजी डिस्क, उत्कृष्ट मेडल एवं प्रशंसा पत्र प्रदान किए। कोरोना से बचाव हेतु बटालियन द्वारा किए गए उपायों को ठीक पाया। उन्होंने कहा कि सीआरपीएफ को न केवल नक्सल समस्या से निपटना है, बल्कि साथ साथ ग्रामीणों का भरोसा भी जीतना है और उनकी हर संभव सहायता करनी है। कमांडेंट डीजी पंडरीनाथ ने क्षेत्र में किए जा रहे अभियानों के बारे में डीआईजी सिंह को अवगत कराया। गोधनी क्षेत्र विकसित होने के कारण शहर को इस परिसर से जोड़ने वाली सड़क पर यातायात बहुत बढ़ गया है। इस रोड पर स्थित श्री राष्ट्र संत श्री तुकड़ोजी महाराज मार्ग टी पॉइंट अत्यधिक लापरवाही का शिकार हो गया है। इस मार्ग पर डिवाइडर और सिग्नल न होने के कारण चालक भ्रमित हो जाते हैं। तीनों ओर से वाहन एक साथ चलते रहते हैं, जिससे जाम भी लग जाता है। इससे निकलने के लिए काफी समय नष्ट हो जाता है। सड़क दुर्घटनाओं की भी आशंका हमेशा बनी रहती है। सिग्नल और डिवाइडर यातायात को सुचारू बना सकते हैं। इस बारे में स्थानीय संगठनों ने प्रशासन का ध्यान आकर्षित करने हेतु अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा है और समस्या को सुलझाने की मांग की है।
पांडे लेआउट के पास स्नेहानगर विट्ठल रुक्मिणी मंदिर में चल रही श्री नारद महापुराण की कथा में आचार्य राज ललन गोपाल महाराज द्वारा श्री नारद महापुराण में काशी क्षेत्र का महत्व बताया। काशी विश्वनाथ भगवान का घर है। भगवान शिव जी पूर्ण रूप से वहां निवास करते हैं। काशी भगवान शिव के त्रिशूल पर बसी हुई है। जो काशी में मरता है वो मोक्ष प्राप्त करता है, क्योंकि शिव जी उसके कान में मरते समय राम राम बोलते हैं। महाराज ने और भी अनेक दिव्य कथाओं के बारे में बताया, जिसमें बद्रीनाथ धाम की कथा, नर नारायण की कथा का समावेश था। सुंदरकांड महिला मंडल, विट्ठल रुक्मिणी मंदिर समिति, खामला शारदा माता मंदिर गायत्री महिला मंडल, हनुमान मंदिर समिति के सदस्य एवं उपस्थित सभी भक्त कथा सुनकर भाव विभोर हो गए। दिव्य नर नारायण की झांकी का भी भक्तों ने दर्शन एवं पूजन किया। बीते वर्ष की पूर्व संध्या पर राज्य के ऊर्जा मंत्री व जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने नववर्ष की शुभकामनाएं दी है। उन्होंने कहा है कि कोरोना की आपदा अभी समाप्त नहीं हुई है। नागरिक जल्द से जल्द कोरोना संबंधित वैक्सीन के दोनों डोज लगा लें। साथ ही प्रतिबंधात्मक उपाय योजना का पालन करने का आह्वान उन्होंने किया है। वे यहाँ जिला क्रीड़ा संकुल में प्रसार माध्यमों से चर्चा कर रहे थे। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र के पांच जिलों में कोरोना का विस्फोट होने की कगार पर है। इनमें मुंबई, मुंबई उपनगर, पुणे, ठाणे व Nagpur का समावेश है। नए साल में नागरिकों के बेहतर स्वास्थ्य के मद्देनजर राज्य सरकार ने स्वास्थ्य व्यवस्था को और भी सक्षम करने और नागरिकों को नियमों का पालन करने का आह्वान किया है। लॉयंस क्लब इंटरनेशनल एवं शगुन द्वारा Bishop Cotton ground civil lines में आयोजित मेगा एग्जीबिशन के तीसरे दिन लोगों की भारी भीड़ रही। वर्ष के आखिरी दिन सभी जगह पर पाबंदियां और भीड़ की डर से लोगों ने बिशप कॉटन ग्राउंड पर आयोजित इस मेले में जाने में अपनी जिम्मेदारी समझते हुए कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया। इस मेले में राजस्थान एवं अन्य राज्यों से आए हुए कारागिरों के स्टॉलों पर भारी भीड़ देखी गई। एक्सपो में अनेकों स्टॉल्स पर लुभाने वाले ऑफर ग्राहकों को दिए जा रहे हैं। बच्चों के लिए ऊंट की सवारी का भी आयोजन किया गया है। शुक्रवार को महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री विजय वडेट्टीवार ने लायंस एक्सपो को सदिच्छा भेंट दी। एक्सपो में दोपहर तीन बजे से पाँच बजे के बीच विभिन्न विषयों पर सेमिनार आयोजित किए गए हैं, जो दर्शकों के लिए निःशुल्क रखा गया है। दर्शकों के लिए राजस्थानी कलाकारों द्वारा शाम छह बजे से आठ बजे तक सांस्कृतिक कार्यक्रम भी प्रस्तुत किए जा रहे हैं। एक्सपो में राजस्थानी व्यंजनों के अनेकों फूड स्टॉल लगाए गए हैं। राजस्थानी कारीगर द्वारा उत्पादित खाने के व्यंजन यहां उपलब्ध है। लायंस के आयोजकों ने Nagpur शहर वासियों को आग्रह किया है कि नववर्ष का शुभारंभ परिवार के साथ एक्सपो में आकर करें।
वर्ष 2021 के अंतिम माह दिसंबर में अंतिम सप्ताह में कोरोना के मरीजों की अचानक बढ़ोतरी से चिंतित Nagpur जिला प्रशासन ने शुक्रवार को आपातकालीन बैठक बुलाई, जिसमें कोविड नियमों का परिपालन करने के परिप्रेक्ष्य में दंडात्मक कार्रवाई करने का निर्णय लिया गया। जिला प्रशासन ने विवाह समारोह व तत्सम अन्य सामूहिक कार्यक्रमों में उपस्थिति संख्या घटाकर 50 तक सीमित कर दी है। जिला प्रशासन द्वारा जारी किए गए एक आदेश के तहत अब मास्क नहीं पहनने वालों पर पाँच सौ रुपए, निर्धारित सीमा से अधिक भीड़ जुटाने वाले प्रतिष्ठानों पर दस हजार रुपए और नियमों का उल्लंघन करने वाले मंगल कार्यालयों पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाने का निर्देश दिया गया है। जिलाधिकारी आर विमला ने बताया कि दिसंबर माह के अंतिम सप्ताह में Nagpur शहर में मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। 30 दिसंबर को कोरोना के 28 नए पॉजिटिव मामले मिले थे, किंतु अगले ही दिन यानी 31 दिसंबर को 90 नए पॉजिटिव मिले हैं। इससे साफ जाहिर है कि कोरोना की तीव्रता अब फिर से बढ़ चुकी है और जिले में प्रतिबंध लगाना अनिवार्य हो गया है। शुक्रवार को हुई बैठक में कोरोना संबंधी प्रतिबंधात्मक आदेश का उल्लंघन करने वालों पर दंडात्मक कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महारोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। दिल्ली में हुई जीएसटी काउंसिल की बैठक में कपड़े पर 1 जनवरी 2022 से 5 प्रतिशत के स्थान पर 12 प्रतिशत जीएसटी लगाने के निर्णय को वापस लेने का confederation of all India traders ने स्वागत करते हुए इस निर्णय को बेहद तार्किक और वक्त की जरूरत बताया। कैट के राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने इस निर्णय का देश भर के व्यापारियों की ओर से स्वागत करते हुए कहा कि इससे देश के लाखों कपड़ा एवं फुटवेयर व्यापारियों को राहत मिलेगी। यह व्यापारी पिछले एक महीने से ज्यादा समय से बेहद तनाव की जिंदगी जी रहे हैं। खंडेलवाल ने यह भी कहा कि कपड़े की तरह फुटवेयर पर भी जीएसटी दर बढ़ाने के निर्णय को स्थगित करना भी अत्यंत आवश्यक है। खंडेलवाल ने बताया कि जीएसटी काउंसिल का यह निर्णय इस बात को दर्शाता है कि किस प्रकार देश के सभी राज्यों के राजनेता अफसरशाही के हाथों की कठपुतली बने हुए हैं और कोई भी निर्णय लेने से पहले उसके गुण दोष पर विचार तक नहीं किया जाता है। व्यापारियों एवं अन्य वर्गों से कोई सलाह परामर्श तो बहुत दूर की बात है।
पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत की उपस्थिति में आयोजित एक समारोह में 50 बेघर व्यक्तियों में पट्टों का वितरण किया गया। अब यह गरीब नागरिक अपना खुद का घर होने का सपना पूरा कर सकते हैं। Nagpur महानगर पालिका और Nagpur सुधार प्रन्यास के अंतर्गत रहने वाले स्लम वासियों को पट्टे देने के लिए मानकापुर स्थित स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित एक समारोह में डॉक्टर राउत मुख्य अतिथि के तौर पर उपस्थित थे। मंच पर बैठे मान्यवरों में खेल मंत्री सुनील केदार, महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायक मोहन मते, मनपा में नेता प्रतिपक्ष तानाजीत वनवे, जिलाधिकारी विमला आर, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, मनोज कुमार सूर्यवंशी, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर और अन्य लोग उपस्थित थे। इस अवसर पर मान्यवरों द्वारा स्लम वासियों को प्रमाण पत्र वितरित किए गए। करीब 350 प्रस्तावों को मंजूरी दी जा रही है। कोविड प्रोटोकॉल के तहत केवल 50 व्यक्तियों को प्रमाण पत्र दिए गए। डॉक्टर राउत ने कहा कि गरीब व्यक्ति नौकरी की तलाश में शहरों की ओर आकर्षित होते हैं, लेकिन उन्हें हमेशा अपने घर की समस्या होती है। सरकार ने कई वर्षों से शहर में रहने वाले परिवारों को पट्टे देने का निर्णय लिया है और यह समारोह उसे पहल का हिस्सा है। शुक्रवार को उत्तर Nagpur के विभिन्न वार्डों के विकास कार्यों का भूमि पूजन मानकापुर स्टेडियम कोराडी रोड में पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत द्वारा किया गया। इस अवसर पर जिलाधिकारी आर विमला, Nagpur सुधार प्रन्यास के अध्यक्ष मनोज सूर्यवंशी, रत्नाकर जयपुरकर, संजय दुबे, सुरेश पाटिल, दीपक खोबरागड़े, मूलचंद मेहर, राजेंद्र करवाड़े आदि उपस्थित थे। उत्तर Nagpur में विभिन्न वार्डों में विकास कार्यों के लिए Nagpur जिला योजना समिति द्वारा तेरह करोड़ चौसठ लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। इस अवसर पर कृष्ण कुमार पांडे, प्रभाकर समर्थ, दिनेश यादव नगर सेवक, परसराम मानवतकर नगर सेवक, नेहा निकोसे नगर सेवक, महेंद्र बोरकर आदि मौजूद थे। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने शुक्रवार को प्लास्टिक पतंग के खिलाफ अभियान जारी रखा। उपद्रव खोजी दल ने 10 जोन में 44 दुकानों का निरीक्षण किया। इसके अलावा उपद्रव खोजी दल ने तीन प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने 33 प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने यह कार्रवाई की। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने शुक्रवार को बगैर मास्क के घूमने वाले 33 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार सोलह हजार पाँच सौ रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में मनपा की टीमों ने बयालीस हजार छह सौ नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक एक दशमलव नौ छह करोड़ रुपए से अधिक राशि का जुर्माना वसूला है। शहर में अब भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी के नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है।
ऐसी हरकतों से वे खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं। शुक्रवार को मनपा के उपद्रव खोजी दल ने धंतोली जोन के अंतर्गत 10, गांधीबाग जोन के अंतर्गत 6, सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत 1, लकड़गंज जोन के अंतर्गत 4, आशीनगर जोन के अंतर्गत 8 और मंगलवारी जोन के अंतर्गत 4 नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की। एनडीएस प्रमुख बीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में यह कार्रवाई की गई। अब तक सैंतीस हजार दो सौ गैर जिम्मेदार नागरिकों से एक करोड़ पचासी लाख रुपए का जुर्माना वसूल किया जा चुका है। ट्रैफिक पुलिस ने मोटार वाहन अधिनियम की विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर दो हजार सात सौ सत्तानवे वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर एक लाख चालीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 10 मामलों में 13 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे एक लाख पचहत्तर हजार रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत 5 मामलों में 12 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे चौवालीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। हाल ही में भारतीय जनता युवा मोर्चा द्वारा राज्य सरकार के विरोध में तीव्र आंदोलन किया गया। इस दौरान विश्वविद्यालय सुधार कानून को लेकर सरकार के विरोध में जमकर नारेबाजी की गई। महाविकास आघाड़ी सरकार द्वारा सदन में विश्वविद्यालय सुधार कानून पारित किया गया था। इसी के विरोध में गुरुवार को भारतीय जनता युवा मोर्चा Nagpur के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज विश्वविद्यालय के सामने राज्य सरकार के विरोध में तीव्र आंदोलन किया। साथ ही राज्य सरकार के विरोध में नारेबाजी भी की गई और शिक्षा नीति की आलोचना की गई। इस आंदोलन में भारतीय जनता युवा मोर्चा की महामंत्री शिवानी दानी समेत बड़ी संख्या में पदाधिकारी और कार्यकारीगण उपस्थित थे। राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ के महाराष्ट्र प्रदेश महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर बबनराव तायवाड़े द्वारा महासचिव पद पर राजेश काकड़े और आशीष तायवाड़े राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ प्रदेश संगठक पद पर नियुक्ति की गई है। इस नियुक्ति पर राष्ट्रीय महासचिव शरद वानखेड़े, महिला प्रदेश अध्यक्ष कल्पना मानकर, युवा महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुभाष घाटे, Nagpur ग्रामीण के अध्यक्ष राजू चौधरी, युवा महासंघ के विदर्भ अध्यक्ष रोशन कुंभलकर और संघ के सभी नवनियुक्त पदाधिकारियों को शुभकामनाएं दी गई। हाल ही में स्वर्गीय संतोष राव रड़के, स्वर्गीय धर्मराज रड़के, स्वर्गीय सत्यभामा रड़के, स्वर्गीय कृष्णाराव रड़के और स्वर्गीय नाथमल लोढ़ा की स्मृति में पुण्यतिथि कार्यक्रम आयोजित की गई। स्कूल की प्रधानाध्यापिका विजया गोतमारे की अध्यक्षता में आयोजित इस कार्यक्रम में सबसे पहले मां सरस्वती की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया।
तत्पश्चात दीप जलाकर पुण्यतिथि समारोह की शुरुआत की गई। दिवंगत व्यक्तियों को श्रद्धांजलि दी गई। कार्यक्रम के सफलार्थ निर्मला चौधरी, हुकुमचंद कोठारी, कृष्णा बोडतकर, शंकर भुजाड़े, रजनी पडोले, ज्योति भुजाड़े, कल्पना भुजाड़े, नेहा बोढरे, मालती घोयडे, नमीन समुद्र, तुषार शहारे, हेमंत डोंगरे, ज्योत्सना मैकलवार, जयपाल भारसागड़े आदि शिक्षकों ने प्रयास किया। यहाँ के प्राचीन विठ्ठल रखुमाई मंदिर ठवलेपुरा द्वारा आयोजित अखंड नाम संकीर्तन महोत्सव के अवसर पर गुरुवार को श्री माउली की पालकी शोभा यात्रा महोत्सव के आयोजन में कई श्रद्धालु सहभागी हुए। Nagpur जिले में कोंढाली के अति प्राचीन विठ्ठल रखुमाई मंदिर ठवलेपुरा की पालकी शोभा यात्रा प्रतिवर्ष निकाली जाती है, जिसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु सहभागी होते हैं। विगत दो वर्षों में कोविड नियमानुसार यहाँ की शोभा यात्रा नहीं निकाली गई थी। इस वर्ष अत्यंत सीमित श्रद्धालुओं की मौजूदगी में और कोविड प्रोटोकॉल के अनुसार गुरुवार दोपहर दो बजे विट्ठल मंदिर में पूजा के बाद जय हरि विठ्ठल विठ्ठल की गूंज के साथ पालकी शोभा यात्रा निकाली गई। इस अवसर पर संपूर्ण शहर में मुख्य राजमार्गों पर रंगोलियां निकाली गई थी। इस शोभा यात्रा में ग्रामीण अंचल के महिला पुरुष श्रद्धालु भजन गाते हुए शामिल हुए। कोंढाली के ढोल टीमों ने अत्यंत आकर्षक ढोल वादन प्रस्तुत कर दर्शकों का मन मोह लिया।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।